नमस्कार, आप देख रहे हैं इस वक्त हिमाचल फर्स्ट और आज हम पहुंचे हैं जिला ऊना के जो पुलिस थाना अंब है उसके अंतर्गत गांव जो भलैड़ है, जो कि ग्राम पंचायत मंधोली के अंतर्गत आता है। दोस्तों, आपको बता दें कि बीती रात यहां पर जो यहां के एक उप प्रधान है, उनके बड़े भाई, जो बड़े भाई हैं, उनको जो यहाँ पे रात को रोका गया और उनके साथ जो है इस घटना का लूटपाट का पूरा इंतजाम किया गया। तो हम अभी आपको मिलाएंगे उनके भाई के साथ, जो यहाँ के जो उप प्रधान भी है, और उनसे जानेंगे कि क्या उनके भाई के साथ जो कल यहाँ पे घटना घटी है, जो उनके साथ भाई के साथ आप बीती हुई है। तो आइए जानते हैं उनके साथ। सर, कल जो आपके भाई के साथ यहाँ पे रात को जो घटना घटी है उसके बारे में बताएंगे कि क्या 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 हुआ यहाँ के उनके साथ और क्या क्या सामान उनका जो है चोरी हुआ, उन्होंने छीन लिया, तो हमें बताइए।
राम जी धन्यवाद जी। जैसे कि आप जानते हैं कि मैं मंधोली ग्राम पंचायत से उप प्रधान भी हूँ और रात लगभग साढ़े दस बजे का वक्त था। मेरे बड़े भाई विश्वनाथ जी वो अपने हमारी यहाँ कलरूही में रिश्तेदारी है, वहाँ से आ रहे थे। तो जब वो यहाँ पर पहुँचते हैं तो यहाँ पर एक गाड़ी खड़ी हुई थी और चार तीन से चार लोग वो वहाँ पर जो ये रास्ता नीचे को जाता है वहाँ पर खड़े थे। तो जब ये रात का समय होने के कारण धीरे धीरे जा रहे थे और गले में इन्होंने परना गले में इन्होंने परना डाला हुआ था। तो जब धीरे धीरे जा रहे थे उनमें से उन लोगों ने उनका परना खींचा। तो पहले तो बड़े भाई उन्होंने अपनी जो टांग है वो नीचे लगा दी और गिरते गिरते बचे। फिर उन्होंने एक रोड जैसी निकाली और एक ने इनका हाथ पकड़ कर पीछे कर लिया। साढ़े दस हजार का जो एक मोबाइल था वो भी ले गए हैं और कैश तो चलिए साढ़े चार सौ या पाँच सौ रुपये थे अधिक से अधिक, वो जेब में थे, वो भी वहाँ से लेकर चले गए हैं।
आ, क्या यहाँ पे जो आ, आपको पहले भी लगा कि यहाँ पे रात के अंधेरे में कुछ लोग या संदिग्ध लोग यहाँ पे आ, रुकते हैं या कोई किसी ना किसी घटना को अंजाम देने के लिए यहाँ पे रुकते होते हो?
जी राम जी, ये तो अभी स्थानीय लोगों की बहुत कंप्लेंट आ रही है और कुछ आपके कलरूही के लोगों ने भी हमें बताया, जैसे कि कुछ हमारे यहाँ प्रोग्राम था पीछे, हमारे गांव में प्रोग्राम हुआ तो कुछ कलरूही के लोग जैसे प्रोग्राम में गए हुए थे, धार्मिक प्रोग्राम था, तो जब वो रात को आते हैं तो तब भी यहाँ पर कोई गाड़ी लगभग बार पौने बारह का समय था, यह पर यहाँ पर गाड़ी थी और पाँच छः से पाँच से छः लोग यहाँ पर खड़े थे और साढ़े दस बजे लगभग हमारे आधे रास्ते के ऊपर जाकर वहाँ पर तीन दो से तीन मोटरसाइकिल खड़े थे, वहाँ भी तीन से चार लोग थे। और इस बात की कंप्लेंट मैं पहले भी थाना अंब में करवा चुका हूँ। यहाँ पर बहुत गाड़ियाँ रात के समय पर खड़ी रहती हैं, बाहरी लोग होते हैं, यहाँ बैठकर एक तो शराब पीते हैं। इसकी कंप्लेंट मैं पहले लिखित में अंब थाना में दे चुका हूँ और ना जाने कौन सी घटना को अंजाम देने वाले हैं ये या दे सकते हैं। हमारा पुलिस प्रशासन चाहे तो इन पर लगाम लगा सकता है।
जो रात की घटना घटी है, इसका मतलब आपने आज जो पुलिस में अपना कुछ एप्लीकेशन वगैरह दी है?
जी जी, मैंने लिखित में शिकायत दर्ज करवाई है और उन्होंने भी हमें ये रिसीविंग दी है और पूरा आश्वासन दिया है कि जल्द से जल्द सख्त कार्रवाई उन अज्ञात लोगों पर की जाएगी। और रात को हमसे कहा गया है कि रात के समय यहाँ पर पुलिस की एक या दो तीन की ड्यूटी भी लगाई जाए।
हमने देखा है कि पुलिस ने तीसरी आंख को भी यहाँ पे लगा रखा है, कल रूही में भी कैमरे लगा रखे हैं। अगर पुलिस चाहे तो उन कैमरों से जो रात के अंधेरे में जो यहाँ पे व्यक्ति थे तो उनका पता लगा सकती है। इसके बारे में क्या?
राम जी, हमारे प्रशासन ने कैमरे तो वहाँ पर लगा दिए हैं, लेकिन आगे उसकी देखरेख नहीं करते हैं। शायद उनकी भी नॉलेज में होगा कि वो जो कैमरे हैं लगभग 20 या बाईस पच्चीस दिन से खराब हो चुके हैं, उनमें कुछ भी रिकॉर्ड नहीं हो रहा है। तो अगर लगाए कैमरे लगाए हैं, उस पर सरकारी पैसा लगा हुआ है, जनता का पैसा लगा है, तो प्रशासन को चाहिए कि उनका उनको किसी को कांड को अंजाम दिया जाता है तो कोई अपराधियों को पकड़ने में उससे पुलिस को सहायता प्राप्त हो सके।
तो आपने देखा कि जो अभी जो उन्होंने बड़े भाई के साथ अरविंद शर्मा जी हमारे साथ मौजूद थे, उन्होंने अपने बड़े भाई के साथ जो रात आप बीती हुई है वो आपके समक्ष रखी है और पुलिस प्रशासन को भी उन्होंने एक लिखित में जो शिकायत दी है, एक उप प्रधान होने के नाते वो भी ये शिकायत वहाँ पे उन्होंने पहुंचाई है। और अब देखना यह है कि पुलिस, हमारी जिला ऊना की पुलिस जो है, हमारे जिला ऊना की जो पुलिस है, आप देखते हैं कि कितनी जल्दी वो इस मामले पर संज्ञान लेती है। और मेरा एसपी महोदय जिला ऊना और डीएसपी मैडम आम से भी अनुरोध है कि अगर वो चाहे तो वो जल्द से जल्द जो इनका जो फ़ोन जो है, लावा का जो स्मार्टफोन है, उसको ट्रैक पे लगाकर वो इस जो जो ये नकाबपोश चोर थे इनका पता लगा सकती है। और आप बने रहे हिमाचल फर्स्ट के साथ, हम आ, आपको ताज़ा अपडेट यूं ही बताते रहेंगे। मैं राम प्रकाश, धन्यवाद।